नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करता हूं माइक ओन विद एस्टूडियो एविसोड फाइब में और आज हम बात करेंगे की जे मुवी के रिविव के बार में जो है स्पोईलर फ्री और ये मुवी की कहानी मैं आपको क्विक रिविव बताता हूं आप मुवी देखने जाओ तो आपका मुवी देखने का मज़ा करिकरता ना हो तो सबसे पहले जब स्टूरी स्टार्ट होती है तो हमें कुछ इंट्रेस्टिंग फैक्स दिखाए ने तो इस प्लॉट है वह काफ़ी इंट्रेस्टिंग है और काफ़ी अलग है नॉर्मल इवल बॉल और गुड और इिवल वर्स जैसा नहीं है जैसा हम आज कलम देखते हैं मौविज में हॉल्लीवड या बॉलिवड कीहम कमपेरीजन करें तो वीजलवाइज भी जो हैं इस मौवी मेंज़ो हैं वह हॉल्लीवड टाइप हम कह सकते हैं कि हॉल्लीवोड को टक्कर दिने वाले हैं और हम story की बात करें तो story में सबसे एहम है mother और son का relationship दोस्तों आप सूचरों के मैंने spoiler दे दिया यह spoiler नहीं है दोस्तों यह आप जाओगे तो आपको पला चल जाएगा पूरी जो story है वैसे based है mother और son के relationship पे और खास इसमें time period time period 80s के समय की है, 80s में कई-कई टाइम पीरिड पे इसमें घटनाय हुई है, जो इसमें बहुत खुबसूरत तरीके से दिखाए गया है, और हम पाप करें, येस, क्या डाइनेमिक परफॉर्मेंस दी है, बहुत ही डाइनेमिक परफॉर्मेंस, और फुल मुवी है, वो पूरी सस परफॉर्मेंस बरी है, आप अलग-अलग टाइम दिखाते हैं कि इस टाइम पर ये वेंट हुआ और हम जज़ नहीं कर सकते हैं, ये पूरा सस्पेंस से बरी होती है, और बाप करें तो जो मुवी है उसमें जो होते हैं, वो हमें लगता है कि हम येरो हैं या विलन हैं, हम हम जज़ नहीं कर पाते हैं, तो जब आप मुवी देखोगे ता आप समझ जाओगे, और जो मुवी का प्लॉट है, वो बहुत ही इंट्रस्टिंग है, और जैसा कि पता है कि एजीएफ का चेप्टर बन है, तो इसमें एक विलन तक कहानी दिखाई गई है, और आगे ऐसी अलग-अलग बहुत सारे इसमें विलन्स हैं, तो ऐसी अलग-अलग चेप्टर में अलग-अलग विलन्स के साइध, एंड करेंगे, जो भी है, hope for the best, तो यह था छोटा सा रिव्यू मुवी के बारे में, मुवी में एक्ट्रेस जो है, उनोंने भी काफी अच्छा रोल किया है, और सबी जो भी एक्टर्स हैं, इसमें जो जो इसमें अच्छा रोल किया है, इसमें इस मुवी में, तो जो यह ओवरल मुवी है, काफी intense मुवी है, काभी, कह सकते हैं हम इसे काफी, dark मुवी कह सकते हैं, और as a gangster मुवी है, अगर मैं बताना चाहूँ आपको, और काफी interesting story है, तो मैं तो आपको suggest करूँगा कि आप एक बर जरूर देखके हैं, और कि आपको होग कि यह मेरा review पसंद आया होगा, spoiler free, मैंने बहुत minor सी detail आपको बताईए, आप जब मुवी देखोगे तो आपको बहुत enjoy feel करोगे, जब आप इसे, अगर हिंदी में देखना चाहते है जब तक के लिए दन्यवाद दोस्तों आपने वीडियो देखी, आप उसे अगली वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिन, जय बारत जय है